योना भोई श्वक्ता की पुस्तक अध्याई एक, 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 योना भोई श् सन्मुख से तर्शिश को भाग जाने के लिए उठा, और यापोनगर को जाकर तर्शिश जाने वाला एक जहाज पाया, और भाणा देकर उस पर चड़ गया, कि उनके साथ होकर यहवा के सन्मुख से तर्शिश को चला जाए. तब यहवा ने समुद्र में एक प्रचंड आंधी चलाई, और समुद्र में बड़ी आंधी उठी, यहां तक कि जहाज तूटने पड़ था, तब मल्लाह लोग डर कर अपने अपने देवता की दोहाई देने लगे, और जहाज में जो व्योपाय की सामगरी थी, उसे समुद् यहां जहाज के निचले भाग में उतर कर सो गया था, और गही नीन में पड़ा हुआ था, तब मान जी उसके निकटा कर कहने लगा, तू भारी नीन में पड़ा हुआ क्या करता है, उठ अपने देवता की दोहाई दे, संभव है कि परमिश्वर हमारी चिंता करे, और हमारा नाश नहो, फिर उन्होंने आपस में कहा, आओ, हम चिठ्ठी डाल कर जान ले कि यह विपत्ती हम पर किस के कारण पड़ी है, तब उन्होंने चिठ्ठी डाली, और चिठ्ठी योना के नाम पर निकली, तब उन्होंने उससे कहा, हमें बता, कि किस के कारण यह विपत्ती हम पर पड़ी है, तेरा उद्यम क्या है, और तू कहां से आया है, तू किस तेश और किस चाति का है, उसने उनसे कहा, मैं इबरी हूँ, और स्वर्ग का परमेश्वर यहोवा, जिसने जल, स्थल दोनों बनाया है, उसी का भै मानता हूँ, तब वे निपट कर डर गए, और उससे कहने लगे कि तूने यह क्या किया है, वे तो जान गए थे कि वह यहोवा के सन्मुख से भागाया है, क्योंकि उसने आप ही उनको बता दिया था, फिर उन्होंने उससे कहा, हम तेरे साथ क्या करें, जिससे समुद्र शांध हो जाए, उस समय समुद्र की लहरे बढ़ती ही चली जाती थी, उसने उनसे कहा, मुझे उठा कर समुद्र में फेक दो, तब समुद्र शांध पढ़ जाएगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि यह भारी आंधी तुम्हारे उपर मेरे ही कारण आई है, तो भी वे बड़े यतन से खेते रहे, कि उसको किनारे पर लगाये, पर पहुच न सके, क्योंकि समुद्र की लहरे उनके विरुद्ध बढ़ती चली जाती थी, तब उन्होंने यहवा को पुकार कर कहा, हे यहवा, हम बिंती करते हैं, कि इस पुरुष के प्रान की संती हमारा नाश नहोने दे, और नहमें निर्दोष की हत्याका दोशी ठहरा, क् कि हे यहवा, जो कुछ तेरी च्छाती, वही तुने किया है, तब उन्होंने यहवा को उठाकर समुद्र में फेक दिया, और समुद्र की भयानक लहरे थम गई, तब उन मनुशोंने यहवा का बहुत ही भैमाना, और उसको भेक चढ़ाये, और मन्नते मानी, यहवा ने तो एक बड़ा सा मगरमच्छ ठहराया था, कि योना को निगल ले, और योना उस मगरमच्छ के पेट में तीन दिन और तीन रात पड़ा रहा,